गुड मॉर्निंग, आप सबका इस Mathematics Professional के चैनल पे वेलकम है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं class-8 का चैप्टर नंबर 4 जो कि है Practical Geometry। आज हमने एक्सरसाइज 4.3 के क्वेश्चंस करने हैं, तो देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है M O R E Quadrilateral construct करना है। उसके लिए हमने सबसे पहले एम ओ लाइन 6 सेंटीमीटर की ड्रॉ कर ली। अब एम पे हम 60 डिग्री का एंगल बनाने लगे हैं। उसके लिए हमने कंपास से पूरा सर्कल बना लिया एम पे। फिर हम एक कॉर्नर से 60 डिग्री की आर्क लगा ली। उस आर्क ने सर्कल को जहाँ टच किया उसको हमने एम से ज्वाइन करते हुए लाइन को आगे एक्सटेंड कर दिया, बढ़ा दिया। अब ये था एम का 60 डिग्री एंगल। अब बारी है ओ पे 105 डिग्री एंगल। इसको हमने बनाया है प्रोटेक्टर से। जहाँ पे 105 आ गया वहाँ पे हमने डॉट लगाया, उसको हमने ओ से ज्वाइन कर दिया। ओ पे बन गया 105 डिग्री का एंगल। अब साथ ही हम ओ से 4.5 सेंटीमीटर की आर्क लगाने लगे हैं। उस आर्क ने ओ वाली लाइन को जहां टच किया वहीं प्रोटेक्टर रखा और 105 नीचे से देखा, डॉट लगाया। उस डॉट को हमने जहां पे रेड मार्क है, रेड आर्क ने येलो लाइन को कट किया, उस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से मिला दिया। सीधी लाइन हमने ड्रॉ कर दी, उसको आर नाम दिया। एम से 60 डिग्री जो लाइन बनी थी उसको ई दिया। तो इस तरह एम ओ आर ई हमारा Quadrilateral बन गया। स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन में P L A N Quadrilateral बनाना है। उसके लिए सबसे पहले पी एल 4 सेंटीमीटर लाइन बनाई, पी पे 90 डिग्री का एंगल, उसी तरह कंपास से पूरा सर्कल बनाया। पहले 60 डिग्री की आर्क लगाई जैसे पीछे लगाई थी, फिर 60 पे रख के हमने 120 डिग्री की आर्क लगाएंगे। आपके सामने लग रही है, पहले 60 की आर्क लगा दी। अब उसके बाद हमने कंपास को क्या करना है, 60 पे रखा। इसी से अब हम 120 डिग्री की आर्क लगाने लगे हैं। इस आर्क को हम पूरा एक्सटेंड कर लेंगे। उसके बाद हमने क्या किया, इसी 120 डिग्री की आर्क पर कंपास को रखा और उसको 120 डिग्री वाली आर्क को कट कर दिया। दोनों कट हो गए। उस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को हमने पी से मिला दिया, लाइन ड्रॉ कर दी और ये बन गया हमारा 90 डिग्री का एंगल।
अब देखिए प्लान में पी ए एन एंगल दिए हैं, जबकि हमें तो एल का चाहिए। तो Quadrilateral में चारों एंगल का सम 360 डिग्री होता है, तो 360 में से 90, 110, 85 माइनस किए तो एल आ गया मेरा 75। तो एल पे मैंने प्रोटेक्टर के साथ 75 डिग्री एंगल बना दिया। एल को उस डॉट से ज्वाइन कर दिया तो 75 डिग्री का एंगल बन गया। अब मैंने एल से 6.5 सेंटीमीटर की कंपास के साथ आर्क लगा दी। जहाँ पे लगाएंगे उस आर्क ने एल वाली लाइन को जहाँ कट किया वहाँ प्रोटेक्टर रखा और वहाँ से 110 डिग्री का एंगल देखा, डॉट लगाया और ज्वाइन कर दिया लाइन के साथ। ये बन गया 110 डिग्री का एंगल और इसको नाम दिया मैंने ए। और इसी लाइन ने जब दूसरी लाइन को कट किया तो उसको नाम दिया मैंने एन। ये बन गया P L A N quadrilateral और स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन आपके सामने। अब थर्ड क्वेश्चन में H E A R parallelogram बनाना है, तो सबसे पहले एच ई लाइन हमने 5 सेंटीमीटर की ड्रॉ कर ली है। अब एच और ई दोनों से हम 6 सेंटीमीटर की आर्क लगाएंगे कंपास के साथ। कंपास से 6 सेंटीमीटर खोल ली मेजर करके। सबसे पहले हम ई से आर्क लगा रहे हैं 6 सेंटीमीटर की। उसके बाद अब एच पे कंपास रखेंगे, वहाँ से हम 6 सेंटीमीटर की आर्क लगा लेंगे। अब इसके बाद Parallelogram है तो ओपोजिट एंगल्स क्या होते हैं, बराबर। इसका मतलब एंगल आर बराबर होगा एंगल ई के, तो इसका मतलब ई एंगल हो गया 85 डिग्री। तो अब हम क्या करेंगे, कंपास लेंगे, कंपास को ई पे रखेंगे, वहाँ से हम 85 डिग्री देखेंगे। किस तरफ देखना है, नीचे के ऊपर की तरफ। हमने 85 डिग्री जो देखना है वो ऊपर की तरफ देखना है। ऊपर पे रेड डॉट लगा लिया, उसको हमने ई से ज्वाइन कर देना है। जब ज्वाइन कर दिया तो इस लाइन ने रेड आर्क को जहाँ कट किया वहाँ पे हमने कंपास रखनी है 5 सेंटीमीटर की, वहीं से हम 5 सेंटीमीटर की कंपास से आर्क कट कर देंगे। तो एक और पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बन गया। उस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को हम ए से भी ज्वाइन करेंगे, एच से भी, मतलब एच ई ए आर क्या बन गया हमारा Parallelogram. उसकी हमने मेजरमेंट्स लिख ली। उसके बाद हमारे पास उसके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन आ गए। अब लास्ट क्वेश्चन है ओ के ए वाई Rectangle बनाना है। तो सबसे पहले ओ के 7 सेंटीमीटर लाइन खींच ली, फिर ओ और के पे हमने 90 डिग्री का एंगल बनाना है, क्योंकि Rectangle है, Rectangle के सारे एंगल्स 90 डिग्री के होते हैं।
90 डिग्री का एंगल हमने पिछले समय बनाना सीखा था। सर्कल बना के 60 की आर्क लगाएंगे, 120 की आर्क लगाएंगे, 120 की आर्क को एक्सटेंड कर लेंगे, उसी पर फिर दोबारा से आर्क कट करेंगे, जहाँ पे दोनों आर्क्स कट होगी उसको हम के से ज्वाइन कर देंगे। इस तरह ये 90 डिग्री का एंगल हमने ओ पर भी बनाना है और के पे भी, तो वो आपके सामने हम कर रहे हैं। अब हमने दोनों लाइंस जो हैं वो क्या कर दी, आर्क कट कर दी, पर अभी लाइन ज्वाइन नहीं की। अब बारी आ गई ओ पे 90 डिग्री के एंगल की, पूरा सर्कल बनाया। सर्कल बनाने के बाद हमने अब 60 की आर्क लगाने लगे हैं। उसी के बाद 60 की आर्क लगा ली, 60 की आर्क पर कंपास रखी, 120 की आर्क लगाएंगे जो कि अभी आपके सामने हम लगाने लगे हैं। उसके बाद 120 पर रखेंगे कंपास, उस आर्क को कट कर देंगे, तो अल्टीमेटली 90 डिग्री का एंगल हमारा बन गया। अब दोनों साइड से हम के और ओ से लाइन ज्वाइन कर देंगे, तो प्रॉपर हमारा 90 डिग्री का एंगल बन गया। अब के ए 5 सेंटीमीटर है, तो मतलब 5 सेंटीमीटर की कंपास खोलेंगे, के से भी लगाएंगे 5 सेंटीमीटर की आर्क, ओ से भी। क्यों? क्योंकि Rectangle है तो उसके अपोजिट साइड्स क्या होती हैं, बराबर, तो हमने ओ और के से 5 सेंटीमीटर की आर्क लगा ली। इन आर्क्स ने ओ और के के एंगल 90 डिग्री वाली लाइंस को कट किया, तो जो जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है उनको हमने आपस में मिला दिया और उनका नाम रखा के वाली साइड का ए, ओ वाली साइड का वाई। तो ओ के ए वाई मेरे पास Rectangle आ गया और स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिख दिए। तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हुई इस एक्सरसाइज 4.2 के सम्स में तो आप मुझे कमेंट्स में बताइए। इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।